Hello everyone, welcome back to this channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ gk olympiad का सैंपल वर्कशीट शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप बच्चों को ओलंपियाड की तैयारी कराना चाहते हैं तो आप इस तरह से बच्चों को सैंपल वर्कशीट बना के घर पे प्रैक्टिस करवा सकते हैं। इससे पहले भी मैंने आपके साथ कई सारे ओलंपियाड से रिलेटेड वर्कशीट शेयर किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे बच्चों के लिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर करें। So here is the first question. I am a star, I give you heat and light, you can not see me in night, who am I? तो ये एक बच्चे को रिडल फॉर्म में क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे बच्चों को पिक्चर्स बना के ऑप्शंस दिए गए हैं, बच्चे को करेक्ट ऑप्शन को टिक करना है। तो इसमें का करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर is सन, क्योंकि यहाँ पे लिखा है I am a star, sun एक स्टार है, I give you heat and light, sun से ही हमें हीट और लाइट मिलता है और हम सन को नाइट में नहीं देख सकते, इसीलिए आंसर सन होगा। तो बच्चे को इसे टिक करना है। Next question, identify the national flower of India. So यहाँ पे बच्चों को पिक्चर्स बना के दिए गए हैं। So national flower of India कौन सा है? लोटस। तो बच्चे को ऑप्शन ए को टिक करना है। Here is the next question, after I sneeze I say dash. यहाँ पे बोला गया है कि बच्चे जब स्नीज करते हैं उसके बाद बच्चे क्या कहते हैं। यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। Option A you are welcome, option B beg you pardon, option C good morning, या फिर ऑप्शन डी एक्सक्यूज मी। तो जब भी हम कभी स्नीज करते हैं तो हमें क्या कहना चाहिए? Excuse me. Option D is the correct one, तो इसे टिक करना है। उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the name of young one of the given animal. यहाँ पे बच्चे को एक एनिमल का पिक्चर ड्रॉ कर दिया गया है। अब बच्चे को इस पिक्चर को आइडेंटिफाई करते हुए इसका जो यंग वन है उसे हम क्या कहते हैं वो दिए गए ऑप्शन में से टिक करना है। जैसे ऑप्शन पहला दिया है cub, option B kid, option C calf या ऑप्शन डी लायन। कि किस एनिमल की पिक्चर है? तो ये लायन है, तो लायन के यंग वन को हम क्या कहते हैं? Cub. So option A is the correct one. उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of these word H is silent. यहाँ पे बच्चे को कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिसमें बच्चे को ये देखना है कि कौन से वर्ड में जो एच है, एच लेटर वो साइलेंट है। जैसे पहला ऑप्शन है hare, next option is are, next option is half and next option is whole. तो यहाँ पे बच्चे को ध्यान रखना है कि ये बच्चे जब भी कोई वर्ड बोल रहे हैं तो वहां पे ये ध्यान रखना है जो एच का साउंड है वो बच्चे को साइलेंट वाले वर्ड को ढूंढना है। तो यहाँ पे देखिए H A R E hare, यहाँ पे एच ह साउंड आ रहा है। उसी तरह से नेक्स्ट में यहाँ पे है आर, तो यहाँ पे आर में एच का जो साउंड है वो साइलेंट है, तो ये option B is the correct one. तो इस तरह से आप बच्चों को समझा सकते हैं। Here is the next question, which is the odd one out. यहाँ पे बच्चों को ऑप्शंस दिए गए हैं जिसमें से बच्चों को ऑड वन आउट यानी कौन सी उस फैमिली से रिलेट नहीं करता है बाकी के तीन ऑप्शन से, बच्चे को उस वाले ऑप्शन पे टिक करना है। जैसे पहला ऑप्शन है काउ, सेकेंड ऑप्शन है कैमल, थर्ड ऑप्शन है lion and fourth option is fish. तो यहाँ पे ऑड वन आउट कौन सा ऑप्शन है? फिश। किस लिए? क्योंकि काउ, लायन और कैमल लैंड एनिमल है, लेकिन फिश एक ऐसा एनिमल है जो कि वाटर में रहता है, तो ये ऑप्शन ऑड वन आउट है।
उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, my father has a brother, his name is John, John is my dash. यहाँ पे बच्चों को फैमिली में जो रिलेशंस होते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ बोला गया my father has a brother, मेरे पापा के एक भाई हैं, उनका नाम जॉन है। तो जॉन मेरे क्या लगेंगे? Option A cousin, option B uncle, option C nephew या फिर ऑप्शन डी ब्रदर। तो अगर पापा के भाई हैं तो वो आपके क्या लगेंगे? Option B uncle. तो अंकल वाले ऑप्शन पे टिक करना है। उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, different parts of the body help us to do different things, which of the following parts of the body help us to smell a flower. यहाँ पे बच्चे को कुछ पार्ट्स ऑफ बॉडी से रिलेटेड पिक्चर बना के दिया गया है और ये पूछा जा रहा है कि कौन सा पार्ट हम यूज करते हैं फ्लावर को स्मेल करने के लिए। जैसे ऑप्शन ए में ईयर है, ऑप्शन बी में आई है, ऑप्शन सी में टंग है and option D is nose. तो कोई भी चीजों को हम स्मेल करते हैं कैसे? अपने नोज से। तो option D is the correct one. तो इस तरह से बच्चों को समझते हुए इसे कंप्लीट करना है। Here is the next question, Jiya loves playing with dolls, her mom bought her a doll, Jiya is feeling. यहाँ पे बच्चों को एक स्टोरी बना के दिया गया है जिसमें बच्चों को इमोशन से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। जैसे इसमें बोला जा रहा है Jiya loves playing with doll, Jiya को डॉल्स के साथ खेलना अच्छा लगता है। Her mom bought her a doll, mom ने जिया को डॉल ला के दिया। सो जिया is feeling, जिया कैसा फील करेगी? Option A sad, option B sleepy, option C happy या फिर option D angry. So option C happy. Jiya को डॉल पसंद है तो अगर मॉम ने जिया को डॉल दिया so she will feel happy. So option C is the correct one. उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, teacher is to school as doctor is to space. यहाँ पे बच्चों को एनालाइज करना है। यहाँ पे बोला है teacher is to school so doctor is to option A hospital, option B police station, option C school diary या फिर ऑप्शन डी टेम्पल। तो यहाँ पे देखिए टीचर हमें स्कूल में दिखते हैं तो डॉक्टर हमें कहाँ दिखेंगे? हॉस्पिटल में। So option A hospital is the correct one. तो इस तरह से आप बच्चों को समझाएं और बच्चों को कहें कि समझते हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए करेक्ट आंसर को टिक करें। Here is the next question, we celebrate Mahatma Gandhi's birthday as dash. यहाँ बच्चों को पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी का हम बर्थडे किस वे में सेलिब्रेट करते हैं? Option A Gandhi Jayanti, option B Republic Day, option C Independence Day या फिर ऑप्शन डी दिवाली। तो गांधी जी का जब बर्थडे आता है तो हम उसे कैसे मनाते हैं? एज गांधी जयंती। उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many legs does a spider have? Option A 4, option B 7, option C 3 या फिर ऑप्शन डी 8। तो स्पाइडर के कितने लेग्स होते हैं? 8। So option D is the correct one. Here is the next question, which among the following gives us oxygen. यहाँ पे बच्चों को कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दिया गया है। बच्चों को बोला जा रहा है कि इनमें से कौन हमें ऑक्सीजन देते हैं। Option A tree, Option B sun, option C moon या फिर option D none of above, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? ऑक्सीजन हमें कौन देता है? Trees. So option A is the correct one. Here is the next question, which of the following is used to measure fever? इनमें से हम कौन सी चीज को यूज करते हैं फीवर को मेजर करने के लिए? ऑप्शन ए है volt meter, option B anemometer, option C thermometer या फिर option D none of them. So measure करते हैं हम फीवर को किस चीज से, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं thermometer. So option C is the correct one. उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, who invented the computer? Computer किसने इन्वेंट किया था? Option A Thomas Alva Edison, option B Shakespeare, option C Bill Gates या फिर ऑप्शन डी चार्ल्स बैबेज। तो कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया था? चार्ल्स बैबेज, जिसे हम फादर ऑफ कंप्यूटर भी कहते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को समझाएं। Here is the next question, how many states in India? India में कितने स्टेट्स हैं? Option A 22, option B 29, option C 20 या फिर ऑप्शन डी 30। सो इंडिया में कितने स्टेट्स हैं? Option B 29। Next question, we use the seeds of which plant to get oil? हम कौन से प्लांट के सीड को यूज करके हम ऑयल लेते हैं या फिर ऑयल हमें मिलता है, उस ऑप्शन पे बच्चे को टिक करना है। जैसे ऑप्शन ए है mustard, option B canola, option C sunflower, option D all of this. तो मस्टर्ड, कनोला और सनफ्लावर ये तीनों प्लांट के सीड से हमें ऑयल मिलता है। सो, इसीलिए option D all of this is the correct one, तो इसे टिक करना है। Same way next question, Muslims worship in a dash. Muslim people कहाँ पूजा करते हैं? तो ऑप्शन ए है गुरुद्वारा, ऑप्शन बी है चर्च, ऑप्शन सी मॉस्क या फिर ऑप्शन डी टेम्पल। तो मुस्लिम लोग जहाँ पे इबादत करते हैं या जहाँ पे वो वर्कशिप करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं मॉस्क। तो option C is the correct one. Next question, which of the following is an incorrect match? यहाँ पे बच्चे को हर ऑप्शन में कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दिए गए हैं। अब बच्चे को ये फाइंड करना है कि कौन सा इनकरेक्ट मैच है, उस पर बच्चे को टिक करना है। जैसे पहला ऑप्शन में एक फीट है और सॉक्स है, तो सॉक्स हम फीट में ही पहनते हैं, तो ये ऑप्शन करेक्ट है। सेम वे नेक्स्ट है, यहाँ पे यहाँ पे बच्चे को एक नेक ड्रॉ करके दिया गया है, उस जिसके साथ ये नेकलेस है, तो नेकलेस और नेक मैच करता है क्योंकि नेकले नेक में ही हम नेकलेस को पहनते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आई के साथ हेयर बैंड, तो ये ऑप्शन गलत है क्योंकि आई में हम हेयर बैंड को पहनते नहीं हैं, हम हेड पे पहनते हैं हेयर बैंड को। So this is the incorrect match, तो बच्चे को इसे टिक करना है। और यहाँ पे ऑप्शन डी में रिस्ट बना है और ये घड़ी है यानी कि वॉच है, तो रिस्ट पे ही हम जो घड़ी है उसे पहनते हैं, तो ये भी ऑप्शन करेक्ट है। तो which is the incorrect match? Option C, तो इसे बच्चे के टिक करना है। Next question, which one of these is a benefit of physical exercise? यानी फिजिकल एक्सरसाइज से हमें कौन सा बेनिफिट होता है, उस ऑप्शन पे बच्चे को टिक करना है। जैसे ऑप्शन ए है it help us to stay fit, option B it makes us lazy, Option C, it may make us fall ill, and option D, it may cause an injury. So physical exercise से हमें क्या बेनिफिट होता है? Option A, it help us to stay fit, यानी कि फिजिकल एक्सरसाइज करने से हम फिट रहते हैं। तो option A is the correct one, तो इसे बच्चे को टिक करना है। That's all for today's videos friends. I hope कि आपके बच्चों के लिए ये जीके की ओलंपियाड से रिलेटेड सैंपल वर्कशीट काफी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपके पास कोई कमेंट या क्वेरी है इस वर्कशीट से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.